रेलवे में बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं, एसएनटी हैं, टीआरडी हैं, ओवरहेड इक्विपमेंट हैं, इलेक्ट्रिक जनरल हैं, पीवे है, सिविल इंजीनियरिंग है। लेकिन आप लोगों को ये दिख रहा होगा जो रेलवे से जुड़े हैं किसी भी प्रकार से कि सबसे अधिक अगर टेक्नोलॉजी की आउटसोर्सिंग है तो वो सिग्नल में ही है, खास करके एसएनटी में है। टेलीकॉम भी ऑलमोस्ट आउटसोर्सिंग भी हो गई है, यानी कि सारे टेक्नोलॉजी आउटसोर्सिंग के हिसाब से आ गई है। हमारा रेलवे में 12 साल का एक्सपीरियंस है। आप लोगों में से कुछ हैं जो मुझे पहचानते हैं पर्सनली, बहुत हैं जो नहीं पहचानते हैं, सिर्फ व्हाट्सएप, फेसबुक या सोशल मीडियाज़ के माध्यम से ही जानते हैं। हमारा लगभग 12 साल रेलवे को सेवा देते हुए हो गया साउथ ईस्टर्न रेलवे में, और प्रयास जारी रहता है कि कुछ ना कुछ सीखें, कुछ ना कुछ सिखाएं। और इसी कड़ी में हम देख रहे हैं कि अभी के समय में खास करके जब से ये ईआई का कंसेप्ट आया, इसके पहले ईआई बहुत दिन से आया हुआ है। खास करके मैं 2011 में जब रेल ज्वाइन किया, उसके उस समय तक ही लगभग हर छोटे स्टेशन पे ईआई का इंट्रोडक्शन हो चुका था, हर कहीं एक दो स्टेशन ईआई हो रहे थे, बट इतनी ह्यूज अमाउंट में नहीं हो रहा था। आज का समय देख रहे हैं कि हर महीने एक दो तीन ईआई, मतलब कोई भी स्टेशन को रेनोवेट करना है तो वो ईआई में कन्वर्ट हो रहा है। और ईआई में कन्वर्शन के साथ साथ क्या है कि फुल जो मॉडर्न सिग्नलिंग है उसके साथ इक्विप्ड हो रहा है। आपके एमएस डेक लग रहे हैं, आपके एसएस डेक लग रहे हैं, डीएलबीआई एसएलबीआई हटा दे रहा है, आपके यूएफएसबीआई लगा दे रहे हैं, बीपीएससी लगा दे रहे हैं। पूरे के पूरे के आईबी का कॉन्सेप्ट या जो भी कंसेप्ट है सबके सब खत्म करके, जो भी इलेक्ट्रोमैकेनिकल सिग्नलिंग था या पैनल इंटरलॉकिंग के साथ जुड़ा हुआ था, वो सारे इंटरलॉकिंग को खत्म करके आपका सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स इंटरलॉकिंग पे शिफ्ट हो रहा है पूरी की पूरी रेलवे। तो हमसे उम्मीद किया जाता है डिपार्टमेंट के द्वारा या जो भी वर्क हमें दिया जा रहा है अपने सुपीरियर के द्वारा कि हम जितनी आउटपुट उनको चाहिए, यानी ईच एंड एवरीथिंग हम जानते हो, इस प्रकार से उनके सामने आए। तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ जाती है। दूसरी चीज़ें क्या है कि जो लड़के पीपीपी मोड से जुड़े हैं, दैट मीन्स कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में जुड़े हैं, कोई कैसन का लड़का है, कोई अंसाल्डो का है, कोई सेल का है, कोई दूसरी और कंपनीज के हैं, तो उन्हें तो वो जिस गियर के स्पेशलाइजेशन है, जिस गियर के मैन्युफैक्चरर के यहाँ काम कर रहे हैं, उनको तो सिर्फ उनकी ट्रेनिंग दी जाती है। उनकी ट्रेनिंग में जहाँ तक मुझे पता है कि उन्हें भी मैनुअल का सिर्फ ओवरव्यू बताया जाता है। जो नए लड़के हैं, किसी को स्पेशलाइजेशन नहीं दी जाती है। स्पेशलाइजेशन एक दो रहते हैं जो उन्हें हैंडल करता है।
और जो सर्विस इंजीनियर हैं या उससे नीचे हैं जो फील्ड घूमते हैं, उन्हें भी सिर्फ उतना ही बताया जाता है कि तुम इतना देख लेना और अगर दिक्कत हो तो हमें फ़ोन करना, वहाँ से हम असिस्ट करेंगे, लेकिन तुम्हें टेक्नोलॉजी नहीं बताएंगे। हमने मेरे दिमाग में जो आया कि why we learn about railway signalling, हम रेलवे सिग्नलिंग के बारे में क्यों पढ़े। हमने टेन पढ़ा, ट्वेल्व पढ़ा, ग्रेजुएट किया, इंजीनियरिंग की, डिप्लोमा की, फिर रेल ज्वाइन किए हैं, उतने सारे चीज़ पढ़ लिए, तो आज मुझे पढ़ने की क्या ज़रूरत है, काम करना है काम करेंगे, अलॉटेड वर्क है मिलेगा करेंगे। आप एक रिले रूम में जब अंदर जाते हो, वर्सेटाइल टाइप के इतने सारे चीज़ मिलेंगे जिसके बारे में आपको मात्र टेन परसेंट मालूम है। लेकिन वही किसी रेलवे के लड़के से आप उम्मीद करेंगे, जो रेलवे के सुपीरियर हैं वो उम्मीद करेंगे कि नहीं, तुम्हें इस रूम के अंदर की ईच एंड एवरीथिंग हंड्रेड परसेंट आनी चाहिए विथ ट्रबल शूटिंग, कि आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो आपको ट्रबल शूटिंग करने आना चाहिए। तो बट अभी की जो कंडीशन है, almost ninety percent, ninety nine percent S N T gears manufacturers are private और पीपीपी फर्म। एक परसेंट बच गया है जो रेलवे खुद अपनी गियर बनाती है, क्योंकि रेलवे में खुद अगर रेलवे के इंजीनियर अपने गियर बना रहे हैं तो उसकी ट्रेनिंग प्रॉपर मिलेगी, उसके डिजाइन से लेके मैन्युफैक्चरिंग से लेके सारे टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर सब मिलेंगे। बट हो क्या रहा है कि हम खरीद रहे हैं, हम ओनली कस्टमर्स हैं। अभी क्या हो रहा है कि सबके सब ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर जो ओईएम है वो रेलवे से जुड़े हुए हैं ही नहीं। तो वो क्या कर रहा है, ईआई हो, पीआई हो, आरआरआई हो, बीआई हो, axle counters, data loggers, TPWS, TCAS, IPS, जितने मोटर पॉइंट, यूएलबी, सबके सब मैन्युफैक्चरर 99% आउट ऑफ रेलवे हैं। वो क्या कर रहा है, अपनी इक्विपमेंट बनाकर आरडीएसओ से अप्रूव ले रहे हैं और हमें बेच दे रहे हैं। अब यहाँ पे एक बात आ जाती है, ओवरऑल आज बात करूँ अल्डाइन की, अल्डाइन का एसएस डेक को आरडीएसओ ने ब्लैकलिस्ट कर दिया कि अब कहीं भी इंडियन रेलवे में अल्डाइन का एसएस डेक नहीं लगेगा। अब जो प्राइवेट लड़के अल्डाइन के एसएस डेक के साथ काम कर रहे थे वो कहाँ जाएगा, उसे तो किसी दूसरी गियर्स के बारे में मालूम नहीं है, कौन सिखाएगा। आपके पास जो रेलवे के लड़के उनके पास ऑलरेडी किसी जोनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का एक सर्टिफिकेट है, आपने फुल्ली किसी भी कोर्स को कंप्लीट किया है तो सर्टिफिकेट तो आपको मिल गई। अब अगर नॉलेज भी हो जाए देन क्या है कि आपकी करियर ब्राइट ऑटोमेटिक हो जाएगी। तो ये दो चीज़ें हैं। तीसरी चीज़ें क्या है कि जो प्राइवेट लड़के हैं अगर उनमें नॉलेज बढ़ गया, अगर आप मान लिया जाए कि आपने basic introduction of signalling according to SIP, अब कोई भी आपके सुपीरियर आपसे बात करते हैं कि फलना एक्स स्टेशन है, एक्स स्टेशन में क्या-क्या लगेगा, कहाँ, अगर एक्सल काउंटर की बात करें तो कहाँ-कहाँ डीपी लगेंगे, कैसे कैसे ट्रैक सेक्शन डिजाइन करोगे, किस ट्रैक सेक्शन में कितने डीपी लगेंगे, उस हिसाब से मुझे एक स्टेशन का पूरा, अ, लेआउट दो।
तो आप तो उसके सर्विस इंजीनियर थे, आप सिर्फ आते थे इक्विपमेंट बना के जाते थे। लेकिन अगर आपने एक यार्ड की पूरी लेआउट उसे four line station, five line station, six line station में ऑपरेटिंग की जो डिमांड है उस डिमांड के हिसाब से और ईएसपी आपको जो मिला हुआ है इंजीनियरिंग साइट प्लान, इन दोनों को मर्ज करने अगर आपने एसआईपी में ये मेंशन कर दिया कि हाँ आपके इस यार्ड में सर इतने डीपी लगेंगे, इतने ट्रैक सेक्शन बनेंगे और इतने सारे इवैल्यूएटर लगेंगे, तो उस हिसाब उस हिसाब से आपकी प्रमोशन तय है कि आपके एचआर को ये नज़र आ जाएगा कि हाँ हमारा जो ये लड़का है ये अभी कुछ और जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार है। उसके बाद अगर मान लिया जाए आप ईआई से हैं तो ईआई में आपने आपने लॉजिक सर्किट डिजाइन करना सीख लिया, इंटरफेस सर्किट अभी उस पर भी आएंगे। आपको जो लड़के नए हैं या जो पुराने आपको मालूम है कि हमारा पूरा सिग्नलिंग सर्किट एक हुआ करता था, कोई लॉजिक और इंटरफेस करके सर्किट नहीं होता है। सर्किट एक है, पॉइंट सर्किट, सिग्नल सर्किट, यानी कि H R clearance, L S R clearance, S R clearance, L S S clearance, जितने भी सर्किट हैं सब पंद्रह बीस टाइप के सर्किट हैं। मैं सर्किट जब पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा, वो सब एक हैं। लेकिन जैसे ईआई का कंसेप्ट आया, ईआई में दो चीजें आ गई। कुछ ऐसे तो ईआई वालों का कहना है कि नहीं हमको कोई बाहर में रिलेज नहीं चाहिए, जैसे मोबाइल में कोई रिलेज नहीं है, आप इनपुट डालिए आउटपुट निकल जाता है डिस्प्ले में, हमारे भी आ जाएगा। बट हमारा रेलवे का कहना है कि अभी तक वो उन्होंने अप्रूवल नहीं दिया आरडीएसओ ने कि हाँ हम आपको fully software based equipment install करने की परमिशन देते हैं। उन्होंने कुछ ऐसे वाइटल आउटपुट जो हैं उनके लिए फिजिकल रिलेज अभी तक रखे हैं। तो अब क्या हुआ कि जब फिजिकल रिलेज रखना है तो कुछ नॉन वाइटल इनपुट आउटपुट हो गए, कुछ वाइटल इनपुट आउटपुट हो गए। तो जो नॉन वाइटल हैं या जिन्हें वो अपने सॉफ्टवेयर में सर्किटरी डाल सकता है, that is एक सर्किट अलग कर दिया, वो लॉजिक सर्किट में आ गया कि वो सारे आपको दिखेंगे नहीं, वो सारे इनपुट हैं, सारे कॉन्टेक्ट हैं, सारे बीट्स हैं और वो बीट्स उनके सॉफ्टवेयर में डाला हुआ है और प्रोग्रामिंग करके। इंटरफेस सर्किट आप बना सकते हैं या फिर आपको वो भी इंटरफेस सर्किट वो देगा, क्योंकि आपको तो पता है रेलवे अभी सिर्फ और सिर्फ जो रेलवे है यानी कि हम लोग ऑथराइज्ड पर्सन है, वो सिर्फ और सिर्फ चेकिंग एंड अप्रूव्ड कर रहे हैं कि हाँ आपने हमें E S P S I P के हिसाब से जो सर्किट दिया, जो लेआउट दिया, जो ट्रैक बॉन्डिंग प्लान दिया या जो डॉक्यूमेंटेशन दिए वो सही है या गलत है। हम सिर्फ उसको according to G R, according to S E M, according to ten approved कर रहे हैं, चेक्ड एंड अप्रूव्ड कर रहे हैं, बाकी सारे काम प्राइवेट एजेंसी कर रहे हैं। तो अगर आपको ये चीज़ मालूम है तो आप उसे डिजाइन करके दे सकते हैं, आपकी जगह वहां भी बढ़ जाएगी। तीसरी चीज़, जो रेलवे में परमानेंट सर्वेंट है हमारे, जो हमारे रेल के कर्मचारी हैं, उन्हें बनाना तो नहीं है, ठीक है, डिजाइन तो आपको नहीं करना है, डिजाइन हमारे पास अलग डिपार्टमेंट है, लेकिन आपको पढ़ना तो है।
अभी आपको मोटर पॉइंट में कोई फेल्योर आ गया या मोटर पॉइंट जनरली आपको मेंटेन करना है या एक मोटर पॉइंट की वायरिंग करनी है, तो आपको सबसे पहले मोटर पॉइंट का फ्लो चार्ट तो आना चाहिए कि पैनल में बटन दबने से लेके N W car K R bar R W K R pickup होते होते कितने सारे रिलेज उसके बीच में पिकअप होंगे, उसमें से किसका बैक कॉन्टैक्ट किसका ड्रॉप कॉन्टैक्ट हमें प्रूव करना है और इसके साथ इसके साथ हमको आगे बढ़ना है। तो ये फ्लो चार्ट बहुत जरूरी है। Then flow chart for motor point operation circuit, अगर आप जानते हैं that means कि आपको पॉइंट सर्किट में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके साथ में आप हर एक रिले पिकअप करने के लिए क्या-क्या इनपुट आउटपुट हमें जरूरत है, ये पढ़ना बहुत जरूरी है। चौथी सिग्नल क्लियरेंस, जब आपने पॉइंट को रूट एंड सेट कर दिया, सेट एंड लॉक आ गया, N W K R R W K R pickup हो गया, देन आपको सिग्नल सर्किट में आना है कि उसमें क्या कॉन्फ्लिक्टिंग है, क्या कॉन्फ्लिक्टिंग है अकॉर्डिंग टू आरसीसी जो रूट कंट्रोल चार्ट होता है, तो अकॉर्डिंग टू आरसीसी आपको सिग्नल फ्लो चार्ट में रिले पिकअप कराने हैं या फिर उस हिसाब से रिले देखने हैं कि अगर यूसीआर पिकअप नहीं हो रहा है तो यूसीआर के पहले कौन सा पिकअप होना चाहिए, वो हो रहा है कि नहीं। एएलएसआर नहीं ड्रॉप हुआ तो एएलएसआर के पहले और उसको ड्रॉप कराने के लिए क्या पिकअप होना है, वो ड्रॉप हुआ कि नहीं। यूईसीआर पिकअप नहीं हुआ तो यूईसीआर के पहले क्या लेना है, तो वो आपको जब आइडिया होगा तभी वो सर्किट भी आप देख पाएंगे, पढ़ पाएंगे, क्योंकि यूईसीआर तक आप तब पहुंचेंगे ना जब फ्लो चार्ट में मालूम होगा कि यूसीआर यूईसीआर के पहले पिकअप होता है, नहीं तो पहले आप यूईसीआर पे जाओगे, यूसीआर पे ध्यान नहीं जाएगा। That means कि आपको अपने सर्किट पढ़ने के लिए सर्किट की फ्लो चार्ट के साथ उसकी पाथ, क्योंकि आपकी सर्किट एक एक लाइन पे नहीं दिया जाता है, आपके सर्किट को कॉम्प्लिकेटेड कर दिया जाता है, चार पांच लाइन सर्किट का एक ही इनपुट में पाथ निकाले जाते हैं और उस हिसाब से आपको ये जब तक फ्लो चार्ट नहीं मालूम है आप सही पाथ पकड़ नहीं पाते हो और आप फंस जाते हो। तो आपको सबसे पहले सर्किट रीडिंग मस्ट इंपॉर्टेंट है, उसके लिए जितने सारे चीज़ें मैं बताऊंगा। चौथा है fail safe arrangement of signalling circuit. ये आपको पता है कि हमारा signalling circuit fail safe arrangement में काम करता है। फेल सेफ मतलब in case any worst case of failure हमारा सिग्नल रेड में कन्वर्ट हो जाना है, यानी मोस्ट रिस्ट्रिक्टेड एस्पेक्ट जो रेड एस्पेक्ट है वहां पे आके रुक जाना है, यानी किस कुछ भी सिचुएशन हो गाड़ी को खड़ी होनी है, फिर देखा जाएगा क्या होना है। तो ये एक फीचर सबसे इंपॉर्टेंट है इंडियन रेलवे में, यानी बाकी सारे रेलवे में होंगे, हमारे यहाँ है कि फेल सेफ अरेंजमेंट किसी भी सिग्नलिंग सर्किट में करना है, इंक्लूडिंग ट्रैक सर्किट, सब जगह। तीसरा चीज, अब आ जाते हैं हम जो हमारे ओ ई एम है, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स। यहाँ पे जो सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि हमारे पास उसकी कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, उन्होंने ना हमें दिया ना कभी देगा, वो हमें सिर्फ एक मैनुअल प्रोवाइड करते हैं। तो उसके मैनुअल के हिसाब से हर एक ओरिजिनल इक्विपमेंट के इंस्टॉलेशन मैनुअल और ट्रबल शूटिंग मैनुअल, दो मैनुअल मुझे वो देते हैं। तो दोनों मैनुअल हमें अच्छी तरह से जानना बहुत ज़रूरी होता है। जो किताब तो मिल गया, किताब हमारे पास बहुत है, गीता है, महाभारत है, रामायण है, पढ़े कितने हैं, पढ़े भी हैं तो समझाएँ कितना है। जब तक आप सत्संग में नहीं जाएँगे आपको कोई महाभारत रामायण की ज्ञान नहीं हो पाएगी पढ़ के। सेम यहाँ भी है, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर अपना मैनुअल तो दे दिए, बट फील्ड ट्रेनिंग प्रॉपर हो नहीं पाती है। एक दिन आएगा, चाय पानी किया, चला गया। तो हमें हर एक लेटेस्ट इक्विपमेंट का, फील्ड इक्विपमेंट का या जो भी मैन्युफैक्चरिंग मॉडर्न इक्विपमेंट है उसके OEMs की जानकारी फुल एंड फाइनल होनी चाहिए। हर एक कार्ड, उसके फंक्शन, उसका फंक्शन और एरर कोड एनालिसिस इस चीज़ की। तो ये भी हम लोग इस पर भी एक अलग प्रोसेस करेंगे। इम्प्लीमेंटेशन ऑफ सर्किट, ये जो अप्रूव्ड सर्किट है इसका इम्प्लीमेंट कैसे करें। सर्किट तो मिल गया, सब चीज़ मिल गया, उसको कैसे लगाएँगे, अप्रूव्ड कैसे करेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट वर्क आ जाता है। सेट साइट एक्सेप्टेंस टेस्ट, बहुत बड़ा नाम लगता है सुनने में, बहुत छोटा सा है। पहले जो ये जो है हमारा साइट एक्सेप्टेंस टेस्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आरसीसी जनरली है कुछ नहीं, जो पुराने लोग होंगे उनको पता होगा, जो रूट कंट्रोल चार्ट है आरसीसी, उसके हिसाब से हमारे साइट में जो गियर लगे और हमको सिग्नल क्लियरेंस करके उसके जितने कॉन्फ्लिक्टिंग है चेक करना रहता है। तीसरी चीज़ें आती है जो हम लोग करते नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हर एक इक्विपमेंट की पीसीसी, जो बड़े इक्विपमेंट है उसे तो कर लिए, छोटे छोटे इक्विपमेंट के करते नहीं है। ये अगर प्री कमीशनिंग चेकलिस्ट हमने कर लिया तो उसकी फेल्योर बहुत कम हो जाते हैं। तो पीसीसी कैसे करें, ये भी बहुत बड़ी काम है। तीसरा, सबके पास अवेलेबल नहीं है, जितने भी आपके यहाँ मॉडर्न गियर लग रहे हैं सबका अपना अपना टेन है, मतलब टेक्निकल एडवाइजरी नोट जो आरडीएसओ बा केमटेक दिया हुआ है। तो टेक्निकल एडवाइजरी नोट को पढ़ना बहुत ज़रूरी है और पढ़ के भी इम्प्लीमेंट करना या करवाना ये बहुत ज़रूरी है, ये भी नहीं करते हैं। बाकी समय समय पर ये तो करके इक्विपमेंट चले गए, जो कमीशनिंग वाले थे, जो हमारे मेंटेनेंस वाले हैं, उनको सिग्नल इंटीग्रिटी टेस्ट जो खाना पूर्ति होती है, तो अगर हमें खुद नहीं पता है कि पैनल की जो मूवमेंट है यार्ड का पढ़ना, उसके बाद उसके साथ में मूवमेंट पढ़ने के साथ साथ आप जैसे मान लीजिए कि एक आप एक पैनल को हम ले लें सामने, पैनल को लेके अगर हम किसी से पूछें कि इसमें कितने सारे मूवमेंट हैं, क्या क्या मूवमेंट है, तो मे भी बहुत सारे हमारे ही डिपार्टमेंट के व्यक्ति नहीं बता पाएँगे। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि किस सिग्नल को क्लियर करने पे कौन-कौन से सिग्नल लॉक होंगे, कौन-कौन से पॉइंट लॉक होंगे, ये सारे चीज़ आरसीसी में आ जाते हैं। और एक सिग्नल को लोअर करने के लिए कितने सारे कंडीशंस को प्रूव होना ज़रूरी है किसी भी रूट में। तो ईच एंड एवरी सिग्नल के रूट वाइज आरसीसी को पढ़ना, बनाना और उसे इम्प्लीमेंट करना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो हमारे हिसाब से ये चार पांच चीज़ें हमारे दिमाग में चल रहा है जो हम सारे लड़कों को बताने का प्रयास करेंगे।
डिटेल्स में, जिसमें पहला आप लोगों के लिए शुरू कर रहे हैं अभी स्टार्टिंग में मे बी सत्रह तारीख से, और चूँकि सब तो कहीं ना कहीं या तो प्राइवेट या गवर्नमेंट में जुड़े हुए हैं तो दिन में तो टाइम मिलेगा नहीं, हमें भी नहीं मिलेगा। रात को नौ बजे के बाद आफ्टर नाइन पी एम एक घंटे का एक कोर्स रखेंगे। इसी वेब सिस्को वेबएक्स में लिंक डाल दिया करेंगे। जहाँ तक रही बात फ़ी की, तो फ़ी बहुत ही नॉमिनल रख रहे हैं। फ़ी नॉमिनल रखने का कारण भी है, इसका सबसे बड़ा कारण है कि अगर हम बस हेलो, अगर हम नॉमिनल फ़ी भी ना रखें तो जिन्हें सिग्नलिंग नहीं भी सीखना है, फालतू टाइम है, गैदरिंग करेंगे और होगा क्या, जिनको सीखना है उन्हें सिखा नहीं पाएंगे। मेरा मकसद यही है कि लिटरेट अबाउट सिग्नलिंग, लिटरेट ही नहीं एक्सपर्ट अबाउट सिग्नलिंग। लिटरेट तो चूंकि हमसे जुड़ रहे हैं तो सिग्नलिंग को आप जानते ही जानते हैं, एक्सपर्ट बनना है किसी भी चीज़ में, क्योंकि आज के पुराने ज़माने चले गए कि रेल की नौकरी ऐसे ही चलती थी। आज के ज़माने में आप इज्जत से नौकरी तभी कर पाओगे जब आपके फील्ड में आपको उस हिसाब की जानकारी है कि आप किसी को भी चैलेंज कर सकते हो, कहाँ इस विषय पे मुझे पूरी जानकारी है। तीसरी बात, हम ब्रिटिश ही बताएंगे, मेटल टू कार्बन ही बताएंगे, क्योंकि may be metal to carbon में ही हमारा एक्सपीरियंस है। सीमेंस सर्किट में हमारा एक्सपीरियंस बहुत कम है, because कि हमने कभी काम जो भी ये पढ़ा है आप लोगों के जैसा कुछ पढ़े होंगे जैसे वैसे ही पढ़ा है, काम बहुत कम किए, उस पर एक्सपीरियंस बहुत कम किए, उस पर फेल्योर अटेंड बहुत कम हुई, उस पर बहुत अधिक कम, बहुत कम ध्यान दिया गया। इसलिए हम जो भी चीज़ बताएंगे आपको मेटल टू कार्बन बताएंगे, सारे circuitries according to approved drawing split करके बताएंगे, सारे लेटेस्ट इक्विपमेंट जितने हमारे यहाँ लग रहे हैं उस पर जितने भी मैनुअल्स हैं उसको डिटेल्स में बताएंगे, और circuitry, signal clearance circuit, motor point circuit के साथ में जो हमारा इंटरफेस सर्किट ईआई के लिए प्रयोग होता है, प्लस लॉजिक सर्किट, सबको डिटेल्स वाइज कोशिश करेंगे कि अलग-अलग स्लॉट में आप लोगों को बताएं। तो उम्मीद करेंगे कि शायद आप लोगों में जिन्हें भी ज़रूरत हो कोर्स वाइज जुड़ेंगे। चलिए, अच्छा लगा आप लोगों के साथ मिलके, और अब एक बार थोड़ा सा आप लोगों से फेस टू फेस परिचय कर लें। अभी जितने जुड़े हुए हैं, मे बी हम अगर नाम लेंगे तो एक बार अपना वीडियो ऑन करके हमसे अगर एक एक मिनट की बात कर ले तो ज़्यादा बेहतर होगा। ये हैं हमारे शारिक अहमद, सुन पा रहे हैं?
बिल्कुल sir, good afternoon sir.
Good afternoon. आपने कहाँ बताया, जबलपुर में हैं?
नहीं नहीं सर, एक्चुअली मेरा डिवीजन फिरोजपुर है, तो मैं अभी पोस्टेड हूँ सर जे एंड के में, कश्मीर वैली में।
अच्छा, फिरोजपुर। जी, तो आपके आपके यहाँ स्टेशन में क्या क्या हैं gears?
Station sir single line है अभी।
अच्छा अच्छा।
ब्लॉक वर्किंग अभी एफ एम डायोडो है, अभी चेंज हो रहा है, U F S B I single line लग रहा है।
अच्छा अच्छा। हाँ नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, अभी सब वही हो जाएगा, सारे के सारे वही हो जाएंगे।
अभी सर अभी सर अभी सर फ्लाशर, एक्सल काउंटर फ्लाशर का लग रहा है, जिसपे आपकी मैंने क्लास थोड़ी बहुत देखी थी सर।
चलिए धन्यवाद।
फ्लैशर का एक्सेल काउंटर लगेगा सर उसके साथ।
जी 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 धन्यवाद, फिर मिलेंगे अभी अगला पाँच मिनट में होस्ट।
बाकी सर एसएसआई बाकी सर एसएसआई है सर माइक्रोलॉग और इंटरफेस का सर्किट बाकी है जो ऑलरेडी चल रहा है सर।
अच्छा ठीक है ठीक है, फिर बात होगी। कुंदन आप कहाँ से हैं? कुंदन सुन पा रहे हैं? कुंदन सुन पा रहे हैं? नहीं। और कौन है? अंकित देव, अंकित देव
हाँ या good afternoon sir.
जी गुड आफ्टरनून। कहाँ से हैं आप?
सर मैं कोकण रेलवे से बात कर रहा हूँ सर।
अच्छा कोंकण रेलवे, वाह बहुत बढ़िया। आपके यहाँ क्या है इक्विपमेंट में?
सर यूएफएसबीआई चल रहा है सर अभी डबल डबल लाइन हो रहा है और यूएसबीआई सब जगह कर दिया है अभी।
नहीं आपके यहाँ आपके आपके यहाँ भी मॉडर्नाइज हो गया है, बेहतर है।
हाँ सर जी अभी सब मॉडर्न हो गया है सब।
चलिए अच्छी बात है। हम्म, तो ये गिरीश पाल आप कहाँ से हैं?
या सर।
अ, हाँ सर।
आप कहाँ से हैं? Good afternoon.
अ, सर अभी अ, अभी मैं सर संबलपुर टिटलागढ़ डबल लाइनिंग प्रोजेक्ट में है ईएमसी में है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कंसल्टेंट as S N T supervisor sir.
अच्छा संबलपुर में, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। राहुल कुमार, ये तो छपरा के है लगता है। राहुल कुमार सुन पा रहे हैं? राज गब्बर मीना, लगता है हमारी आवाज़ कट पा कट जा रही है क्या? चलिए बहुत सारा प्रेम मिला, आप लोग बहुत लोग आज जुड़े, लगता है थर्टी मिनट का रखा था तो बंद भी हो सकती है हमारा वेबएक्स। फिर मिलेंगे, टाइमिंग देंगे, आप लोग को लिंक भेजेंगे। आप लोग जो भी बेसिक के लिए जुड़ना चाहते हैं या आपके मित्र में जुड़ना चाहते हैं, इमीडिएट आप लोग अपना टोकन मनी दे के हमारे साथ जुड़ जाएं तो हम उन्हीं को, जो कि जो भी रजिस्टर्ड होंगे जिस कोर्स में, उनको उसी कोर्स में हम लेंगे। और ये कोर्स रिपीट होते रहेगा बाद में भी, बट अभी ये बेसिक से लेके फाइनल तक एक कोर्स पूरा कोर्स वाइज कराएंगे और छोटे-छोटे टोकन मनी आप लोगों से लेंगे। इसलिए उसमें अगर किसी को कोई समस्या होगी तो हमसे डायरेक्ट व्हाट्सएप में आइएगा, मैं वहाँ भी कंसीडर कुछ ना कुछ करूँगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो बहुत बड़ा वाइटल चीज़ नहीं है। हमारा मोटो मेन है कि मैं इस एस एन टी में जो भी मुझे आता है या जितना मैंने सीख पाया या आगे सीखूंगा, उतना रेलवे के जेन्युइन पर्सन को, चाहे वो प्राइवेट से हो, पब्लिक पार्टनरशिप से हो या रेलवे के लड़के हों, सबको सिखाने का प्रयास करूंगा। आप लोगों का सहयोग की अपेक्षा है। अ, देखते हैं सिग्नलिंग लिटरेसी में हम कितना मदद कर सकते हैं अपने एस एन टी समाज को। धन्यवाद आप लोगों को जुड़ने के लिए, बहुत समय दिए, फिर मिलते हैं।